नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं AjayBrahmatmaj। आज मैडम चीफ मिनिस्टर का review. मैडम चीफ मिनिस्टर theatre में रिलीज हो रही है और यह DimpleKharbanda, NarenKumar निर्मित टी सीरीज़ की फिल्म है और इसके लेखक निर्देशक हैं SubhashKapoor। SubhashKapoor की फंस गए रे ओ मामा और जॉली एलएलबी सीरीज़ की फिल्में हमने देखी हैं और उन्हें काफ़ी सराहा है, उनकी तारीफ़ की है। इस बार वे पॉलिटिकल ड्रामा, पॉलिटिकल थ्रिलर लेकर आए हैं जिसका नाम है मैडम चीफ मिनिस्टर। नाम से ही जाहिर है कि यह राजनीति के गलियारे की कहानी कहती है जिसकी नायिका तारा है और तारा का यह किरदार RichaChaddha ने निभाया है। SubhashKapoor की पिछली फिल्में राजनीतिक और सामाजिक पहलुओं को लेकर काफ़ी प्रभावित करती रही हैं। इस बार वे राजनीति के शुद्ध गलियारे में आए हैं और एक दलित चरित्र को लिया है उन्होंने। दलित चरित्र तारा प्रेम में विफल होने या प्रेम में धोखा खाने के बाद अपने प्रेमी से बदला लेने के लिए राजनीति में उतरती है और फिर धीरे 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 वह राजनीति के केंद्र में आती है और एक दिन चीफ मिनिस्टर भी बनती है। प्रस्थान को लेकर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। अगर हो सकता है उसका प्रेमी किसी और फील्ड का होता तो हो सकता है कि वहीं उसी फील्ड में यह बदला जाकर लेती, कॉरपोरेट में लेती, जर्नलिज्म में लेती या किसी और एकेडमिक फील्ड में लेती। लेकिन यहाँ चूँकि प्रेमी राजनीति में था इसलिए वह राजनीति में आई। यह बात थोड़ी सी दिक्कत पैदा करती है। खैर, जब तारा की कहानी चलने ही लगती है तो तारा मास्टर जी के संपर्क में आती है। मास्टर जी दलित चेतना के प्रखर नेता हैं और वे उसे पल्लवित करते हैं, उसे आगे बढ़ाते हैं और फिर एक दिन उसे चुनाव का मौका मिलता है जहां पे वे सिटिंग चीफ मिनिस्टर के मुकाबले में खड़ी होती हैं, जीत भी जाती हैं। जीतने के बाद चीफ मिनिस्टर पद का दावा करती हैं और चीफ मिनिस्टर बन भी जाती हैं। कहानी यहाँ से शुरू होती है और किस तरीके से राजनीतिक छल प्रपंच के बीच तारा अपना अस्तित्व बचाए रखती है और मुखर रहती है।
लगातार वह ऐसे काम करती है, ऐसे फैसले लेती है जो लोकप्रिय होने के साथ साथ सामाजिक विसंगतियों से भी जुड़े हुए हैं और एक बराबरी लाने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें जातिगत और दलगत राजनीति जो प्रदेश में चल रही है, उसकी तरफ से उस पर आक्रमण भी होते हैं, लेकिन वह होशियारी के साथ आगे निकलती जाती है और सभी मुसीबतों का डटकर मुकाबला करती है और विजय भी पाती है। यह एक विजय गाथा है और SubhashKapoor, जैसा कि हम जानते हैं कि अपनी राजनीतिक समझदारी की वजह से काफ़ी प्रशंसित हैं। उन्होंने फिर से एक बार साबित किया है कि वे राजनीतिक विषयों पर फिल्में बना सकते हैं। मैडम चीफ मिनिस्टर की बात अगर करें पर्टिकुलर फिल्म की, तो इसमें थोड़ी सी दिक्कत ये लगती है कि चरित्रों के गठन में थोड़ा अधूरापन सा दिखता है। नायिका तारा, उसके साथ आए इंदु जो उसका प्रेमी है, त्रिपाठी है वो, मास्टर जी, खान साहब, ऋचा के भाई और ऋचा की पृष्ठभूमि उसका परिवार। ये सारी घटनाएँ और सारे चरित्रों को लेकर जब कथा आगे बढ़ती है तो ऐसा लगता है कि कुछ चरित्रों पर और ध्यान दिया जाना चाहिए था, उन्हें विस्तार मिलना चाहिए था, उनकी आधार भूमि थोड़ी और ठोस करनी चाहिए थी। हो सकता है कि एक नया शिल्प SubhashKapoor आजमा रहे हों और इसमें एक हद तक वे सफल रहे हैं, क्योंकि फिल्म अपनी बात तो कही जाती है। यह फिल्म उत्तर प्रदेश में घटती है, इसलिए ढेर सारे व्यक्तियों को यह भ्रम है कि यह फिल्म किसी राजनीतिक व्यक्तित्व पर आधारित है, जबकि सच्चाई ऐसी नहीं है। यह एक काल्पनिक कहानी है। हाँ, महिला किरदार है और वह दलित है, लेकिन वह किसी वास्तविक राजनीतिक हस्ती का विस्तार नहीं है या प्रतिरूप नहीं है। यह शुद्ध SubhashKapoor की खोज है और उनकी गढ़ी कहानी है। चरित्रों के अधू-, अधूरेपन की जो मैं बात कर रहा था, उसमें मास्टर जी का भी चरित्र जिस तरीके से अचानक ख़त्म होता है, इंदु का चरित्र तारा के भाई का चरित्र, इवन खान साहब का भी चरित्र, सभी लगते हैं कि थोड़े से अधूरे रह गए हैं। यह बात मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ। अभिनय की बात करूँ तो ऋचा को जो ज़िम्मेदारी मिली है और जिस तरीके से केंद्रीय भूमिका में है वो वो अपना कार्य करती हैं और प्रभावशाली तरीके से पेश आती हैं। उनका व्यक्तित्व उस किरदार के साथ जाता है, दबंग व्यक्तित्व पर्दे पर उभर कर आता है और वह अपने फैसलों से सभी को चौंकाती भी हैं। जो फ़िल्म में छल प्रपंच रचा गया है, वह बहुत ही साधारणीकरण के तरीके से आया है और कई बार ऐसा लगता है कि सब कुछ सुविधाजनक तरीके से जुटा लिया गया है। एक तार्किकता, एक तारतम्यता जो दृश्यों के बीच बननी चाहिए, उसकी जगह नहीं मिल पाई है या उसे उतना वक्त नहीं दिया गया है। आ, इसलिए फ़िल्म में कई जगह व्यतिक्रम आता है। SubhashKapoor ने इस कोरोना काल में एक ऐसी फ़िल्म पूरी की और शायद वे थिएटर में आने का ही इंतज़ार कर रहे थे और यह फिल्म थिएटर में आई है। और RichaChaddha की केंद्रीय भूमिका की यह कोरोना काल में आई दूसरी फ़िल्म है। पहली फिल्म शकीला आई थी और शकीला के बाद ये दूसरी फिल्म उनकी मैडम चीफ मिनिस्टर है। इस फिल्म के साथ कुछ यूपी के कलाकार भी जुटे हैं, जिसमें संदीप यादव हैं और दूसरे अन्य कलाकार हैं। और एक बहुत अच्छी बात हो रही है कि ऐसी फिल्मों के साथ स्थानीय प्रतिभाओं को मौका मिल रहा है और SubhashKapoor की यह खासियत है कि वे अपनी फिल्मों में स्थानीय प्रतिभाओं का इस्तेमाल करते हैं। मैं इस फिल्म के थीम गीत का खास उल्लेख करना चाहूँगा। यह गीत स्वानंद किरकिरे ने गाया है और दुष्यंत ने इसे लिखा है। यह फिल्म की नायिका तारा के स्वभाव और एटीट्यूड को बहुत अच्छे तरीके से चंद पंक्तियों में पेश करता है। चिड़ी चिड़ी उड़ी उड़ी। दुष्यंत ने बहुत ही सांकेतिक और सार्थक तरीके से उस थीम को इस गीत में पिरो दिया है और वैसी ही प्यारी आवाज़ है स्वानंद किरकिरे की, जो प्रभावी तरीके से अपनी बात कहती है और यह गीत फिल्म के थीम को बहुत अच्छी तरह चंद पंक्तियों में समेट लेता है। तो दुष्यंत को भी बधाई, SubhashKapoor को बधाई और ख़ास करके DimpleKharbanda और NarenKumar को बधाई। यह उन दोनों की पहली फिल्म है और वे सफल हों। इस फिल्म को मैं 3 स्टार देना चाहूँगा। धन्यवाद, शुक्रिया, मेहरबानी। आप देखते रहें CineMahaul।